और जी क्या हाल हैं हेलो एवरिवन आज मैं आपको शोल्डर का फुल होम वर्क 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 आउट बताऊंगा इसमें एट टू नाइन एक्साइज होएंगी यह आपने अपने घर में कर दिया मैं करा हूं आपका शोल्डर कहीं नहीं जाएगा बलकि साइज बड़ा ही होगा ठीक है ना सबसे पहले आपने करना अगर रिस्टेंस बैंड लेने हैं इस पाइप को अब इसके नदर एसे लगाए निज के नचे हमने पाइप को आसा लगा लेना है ठीक है आपको फील ऐसे आईगी जैसे आप जिम में वर्क आउट कर रहे हूं वान टू थ्री फॉर फाइव सेवन एट नाइन टैन ठीक है एक के बाद चिक को निकाल देना है फिरे बैंड एक पैरक निच्चे आपने इसको ऐसे रखना है ठीक है और नोल जोम करते रहे हैं यहां लेकर आना है वान टू थ्री फॉर फाइव सेवन एट नाइन टैन ठीक है और फिरम जो तंबल प्रैस करते रहे हैं ठीक है उसके लिए इसे आपने पैरक निच्च रखना है इस चर्क लिए तरह ठीक है टू थ्री फॉर फाइव सेवन एट नाइन टैन शॉल्डर पंप हो चुका है पूरा तीन एक्सेस के बाद ही फिर यह से निच्चे पैर के निच्चे ऐसे लगाना है ठीक है साइड रेस टैन रैप इधर से टैन रैप इधर से एक साथ भी कर सकते है वान वान टू द्री पर फाइव सेवाड इधर सेवन आपके लिचार एक्साइज सेवन आपके लोगे चार एक्साइज की एक्साइए जीक है ठीक है उसके बाद चारनी वान टू थी फोर फाइव एक्साइज होगी ठीक है उसके बाद फिर स्ट्रिक को ऐसे लगाना है बैंड के अंदर पैर के नीचे रखना है बैंड को ठीक है यह अप्राइट वान टू ठीक 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 वन मोर एक्साइज इसमें बैंड को यहां से पकड़ना है ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 बैंड रखने है उसके बाद श्रब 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 के लिए बैंड को निच्चे से आसे पकड़ना है त्रेड खड़े हो जाना है चाहिए दोनों पैर लगा लू ठीक है 1, 2, 3, 4, 5 जो शॉल्डर वर्क आउट के आपने सब के 3-3 सेट लगाने है ठीक है समें 10-12 रैप ठीक है मैं कर रहा हूँ आपका शॉल्डर ऐसे पंप हो जाएगा ठीक है ट्रेड जल सब अलग लग नज़ रहेंगे ठीक है और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे और आप चाहते हों कि और जिन से लिटिट वीडियो आपको मिलती है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपके बेल में घंटी बज़े लाइक और शेयर करना ना भूलना थैंक्यू